नमस्कार दोस्तों, NewsViral SK यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के बीच लाया हूं बहुत ही रोचक इंटरेस्टिंग टॉपिक सुकन्या समृद्धि योजना के विषय में। सुकन्या समृद्धि योजना में करें निवेश, बिटिया का भविष्य होगा उज्जवल। दोस्तों, ये आज का वीडियो हमारे बिटिया के लिए है। सुकन्या समृद्धि योजना में अकाउंट सिर्फ दो सौ पचास रुपया से खोला जा सकता है। इससे छोटी-छोटी बचत के जरिए बच्चे की शादी या उच्च शिक्षा के लिए सुकन्या समृद्धि योजना में रकम जमा कर सकते हैं। ठीक है, नई दिल्ली, दस वर्ष दस साल से कम उम्र के बच्ची के लिए उच्च शिक्षा शादी के लिए बचत करने के लिहाज से केंद्र सरकार की सुकन्या समृद्धि योजना एक अच्छी निवेश योजना है। निवेश के इस विकल्प में पैसे लगाने से आपको इनकम टैक्स बचाने में भी मदद मिलती है। जो लोग शेयर बाजार के जोखिम से दूर रहना चाहते हैं और फिक्स डिपॉजिट में गिरते ब्याज दर से परेशान हो, सुकन्या समृद्धि योजना उनके लिए बेहतरीन कदम साबित हो सकती है। क्या है सुकन्या योजना? ठीक है, सुकन्या समृद्धि योजना बेटियों के लिए केंद्रीय केंद्र सरकार की एक छोटी बचत योजना है, जिसे बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ स्कीम के तहत लॉन्च किया गया। छोटी बचत स्कीम में सुकन्या सबसे बेहतर ब्याज दर वाली योजना है। साल 2016-17 में एसएसवाई में 9.1 फीसदी की दर से ब्याज दिया जा रहा था, जो इनकम टैक्स छूट के साथ है। इससे पहले इसमें 9.2 फीसदी तक ब्याज भी मिला है। बहुत कम रकम के साथ खुलने वाला सुकन्या समृद्धि योजना खाता दरअसल उन परिवारों को ध्यान में रखकर शुरुआत किया गया शुरू किया गया जो छोटी-छोटी बचत के जरिए बच्चे की शादी और उच्च शिक्षा के लिए रकम जमा करना चाहते हैं। आप इसका डिटेल पूरे पढ़ सकते हैं। अगला देखिए, कैसे खुलाएं सुकन्या समृद्धि योजना खाता। सुकन्या समृद्धि योजना के तहत अकाउंट किसी गर्ल चाइल्ड के जन्म लेने के बाद 10 साल से पहले की उम्र में कम से कम 250 रुपया के जमा के साथ खोला जा सकता है। चालू वित्त वर्ष में सुकन्या समृद्धि योजना के तहत अधिकतम 1.5 लाख यानी 1.5 लाख रुपये तक जमा कराए जा सकते हैं। कहाँ खुलेगा सुकन्या समृद्धि योजना? सुकन्या समृद्धि योजना के तहत अकाउंट किसी पोस्ट ऑफिस या कमर्शियल ब्रांच के अधिकृत शाखा में खोला जा सकता है। कब तक चलाना होगा सुकन्या समृद्धि योजना? यहाँ पर मुख्य मुख्य टॉपिक दिया गया है, जो टॉपिक को देख करके हम सुकन्या समृद्धि योजना के संबंध में जो कुछ हमें प्रॉब्लम होगा सारा समाधान यहाँ से मिल जाएगा।
कब तक चलाना होगा सुकन्या समृद्धि योजना का खाता? तो सुकन्या समृद्धि योजना खाता खोलने के बाद यह गर्ल चाइल्ड के 21 साल के होने तक या 18 साल की उम्र के बाद उनकी शादी होने तक चलाया जा सकता है। क्या है सुकन्या समृद्धि योजना का उपयोग? ठीक है, इसका उपयोग भी देख सकते हैं। सुकन्या समृद्धि योजना खाते में 18 साल की उम्र के बाद बच्चे की उच्च शिक्षा के लिए खर्च के मामले में पचास फीसदी यानी फिफ्टी परसेंट रकम उसे आप निकाल सकते हैं अठारह वर्ष के बाद। ठीक है, सुकन्या समृद्धि योजना खाता खोलने के नियम क्या है? सुकन्या समृद्धि योजना खाता बच्ची के माता पिता या कानूनी अभिभावक द्वारा गर्ल चाइल्ड के नाम से उसके 10 साल की उम्र से पहले खोला जा सकता है। इस नियम के मुताबिक एक बच्ची के लिए एक ही खाता खोला जा सकता है और उसमें पैसा जमा किया जा सकता है। एक बच्ची के लिए दो खाता नहीं खोला जा सकता है। अगला है, सुकन्या समृद्धि योजना के लिए जरूरी कागजात क्या है? ठीक है, यदि हम खाता खोलाएंगे तो उसमें हमको कागज क्या-क्या देना होगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट देना होगा, इसके संबंध में है। तो सुकन्या समृद्धि योजना खाता खोलने के वक्त बच्ची का बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है, जिसको हम लोग जन्म प्रमाण पत्र बोलते हैं, पोस्ट ऑफिस या बैंक में देनी, देना जरूरी है। और इसके साथ ही बच्चे और अभिभावक के पहचान और पते का प्रमाण भी देना होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम आधार कार्ड लगा सकते हैं। ठीक है, और बच्चे की हमें इमेज भी देना होता है, मतलब फ़ोटो भी देना होता है, और अभिभावक का भी फोटो नहीं लगता है, बच्चे का फोटो उसमें मुख्य रूप से लगता है। चलिए, सुकन्या समृद्धि योजना में कितनी रकम जरूरी है? सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट खोलने के लिए दो सौ पचास रुपये काफ़ी है, लेकिन बाद में एक सौ रुपये के गुणन में पैसा जमा कराए जा सकते हैं। किसी एक वित्तीय वर्ष में कम से कम दो सौ पचास रुपये जमा कराया जाना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, कितना सुंदर है कि आपको एक वर्ष में कम से कम दो सौ पचास रुपया जमा करना है। ठीक है, एक वर्ष में आप कम से कम दो सौ पचास रुपया जमा, जमा करेंगे और अधिकतम आप डेढ़ लाख रुपया तक जमा कर सकते हैं सुकन्या योजना के तहत। अब चलिए, सुकन्या योजना खाता में रकम खाता खोलने के दिन से ही पंद्रह साल तक जमा कराया जाता है। नौ साल की किसी बच्ची के मामले में वह चौबीस साल की हो जाए तब तक रकम जमा कराई जा सकती है। बच्ची के चौबीस से तीस साल के तक होने तक सुकन्या समृद्धि योजना खाता मैच्योर हो जाए, उसमें जमा राशि का ब्याज मिलता रहेगा। चलिए अगला चीज देखते हैं। सुकन्या समृद्धि योजना में रकम जमा नहीं हो पाई तब किसी अनियमित सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट में जहां कम से कम रकम जमा नहीं हुई तो उसे पचास रुपये सालाना की पेनल्टी देने देकर नियमित कराया जा सकता है। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात तो यहाँ पर अधिक सॉरी एक साल में आपको दो सौ पचास रुपया जमा करना है कम से कम, और उस साल आप दो सौ पचास रुपया जमा नहीं कर पाए तो अगले साल आपको पचास रुपया पेनल्टी देना पड़ेगा और फिर से आप उस खाते को चला सकते हैं। वैसे ये रकम बहुत छोटा है, कोई ज़रूरी नहीं है, एक साल में दो सौ पचास रुपया आसान है। चलिए, अगर पेनल्टी नहीं चुकाई गई तो सुकन्या समृद्धि योजना खाते में जमा रकम पर पोस्ट ऑफिस के सेविंग अकाउंट के बराबर ब्याज मिलेगा। देखिए दोस्तों, तो ये काम नहीं होना चाहिए, जो कि अभी करीब चार फीसदी है, चार प्रतिशत अभी जो ब्याज मिलता है वो ब्याज मिलेगा तब जा कर के। अगर हम साल में दो सौ पचास रुपया कम से कम जमा नहीं करते हैं तो और अगले साल हम ब्याज उसका पेनल्टी नहीं भरते हैं तो वो सेविंग अकाउंट बन जाएगा और उसमें होगा क्या, बस हमको चार परसेंट ब्याज मिलेगा। जो कि आपको पता होगा कि सुकन्या समृद्धि योजना में सरकार नौ दशमलव दो प्रतिशत ब्याज, नौ दशमलव दो या नौ दशमलव एक प्रतिशत ब्याज देती है और वो भी चक्रवृद्धि ब्याज देती है। कितना बढ़िया मौका है। चलिए, सुकन्या समृद्धि समृद्धि योजना खाते में रकम जमा कैसे होगी, अब ये भी एक सवाल है। सुकन्या समृद्धि खाते में रकम कैश, चेक, डिमांड ड्राफ्ट या किसी ऐसे इंस्टॉलमेंट में भी जमा कराई जा सकती है जिसे बैंक स्वीकार करता है। इसके लिए रकम जमा करने वाले का नाम, अकाउंट होल्डर का नाम लिखना जरूरी है। चलिए, सुकन्या समृद्धि योजना खाते में रकम इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर मोड से भी की जा सकती है अगर उस पोस्ट ऑफिस या बैंक में कोर बैंकिंग सिस्टम मौजूद हो। ठीक है, अगला देख लीजिए, अगर सुकन्या समृद्धि योजना खाते में रकम चेक या ड्राफ्ट से चुकाई गई तो रकम खाते में क्लियर होने के बाद उस पर ब्याज दिया जाएगा, जबकि ई ट्रांसफर के मामले में डिपॉजिट के दिन ही यह गणना हो जाती है। ठीक, तो सुकन्या समृद्धि योजना खाते पर ब्याज की गणना कैसे होती है उसका एक ग्राफ दिया गया है और भी इससे संबंधित ढेर सारे आपको जानकारियां मिल जाएगा, इसको आप पढ़ सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर के आप पूरे डिटेल पढ़ सकते हैं। तो कैसी लगी वीडियो, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यदि आप नए आए हैं तो लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बगल में बेल आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि हमारे चैनल पर हमेशा एजुकेशनल वीडियो आता है जो कि हमारे समाज, हमारे परिवेश से जुड़ा हुआ रहता है और हमें लाभ पहुंचाने का कार्य करता है। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ।